पर मैं लोगों से कहना चाहता हूँ, कम, मेक इनी नी पर गिरों के मास्टर माइंड सचीन की गिरफ़तारी से साज़ेश बिफल हो गई एसे पिर नरेंदर कुमार ने बताया कि खाजियबाद के मसहूरी के नूरपूर गाउं का निवासी इस डिशीटर सचीन इस जासाज़ी का मास्टर माइंड है उसके गिरों में नूरपूर की निवासी, उसकी बहन प्रवेश, रोहतक की प्रीती और डिल्ली की हरिदास कलोनी के नेलम शामिल है गिरफ्तारी के बाद सचीन निकुलासा किया है कि वैसे रईस जादों की तलाश में रहता था जिनकी किसी वज़ा से शादी नहीं हो रही हो ऐसे गरों में प्रीती को पहले सहाई का बना कर रखवा देता है, फिर रिश्तितार बनकर खुदी पहुँच जाता है इसके बाद नेलम प्रीती की मौची बन कर जाती है, इस तरह वैं प्रीती की शादी कराता और संपत्ती हड़ाप लेता सचिन की बहन प्रवेश ये भी जानती थी कि सुदा सिंग अपने मनबुद्धी बेटी की तरफ से बहुत जिंतित हैं, ऐसे में प्रवेश नहीं जाल भुना उसने सुदा सिंग से कहा कि वैं अच्छी घरेलु सहाईका दिला देगी, प्रवेश खुश सहाईका की तरहां उनके परिचितों के यहां काम करती थी सचीन ने पूलिस पूश्टाच में बताया कि प्रिची ने साजिश को अंजाम देती हूँ, सुदा सिंग के बेटे से नजजीकी बढ़ाई, मौका पाकर एक दिन अस्पताल के कमरे में उसके गले में माला डालने के लिए कहा, उसने ऐसा ही किया, इस दौरान के फोटो खि सचीन ने इसकी पे तियारी कर ली थी कि अधार कार्ट पेन कार्ट में प्रिच का नाम सुदा सिंग के बेटे की पत्नी के रुप में दर्श कराना है ताकि समय आने पर 200 करोड की संपत्ती पर दावा किया जा सके, सुदा सिंग की मौत के बाद उनकी बड़ी बेटी डॉक् इसके बाद उन्हें प्रिती ने शादी की फोटो दिखाई वे हैं मौरादनगर गंगा नहर के पास से बने कॉलिज परिसर में ही रहती हैं सुदा सिंग के गाजियबाद में दो कॉलिज हैं इसमें एक कॉलिज मौरादनगर गंग नहर पर 30 बीगे से ज्यादा जमीन पर है जबकि दूसरा कॉलिज और कॉंपलेक्स मोधी नगर कजबी की प्राइम लोकेशन राज चौपला के फास है फुल संपत्ती खरीब 200 करोड रुपे से ज्यादा बैठती है डॉक्टर अकांचा सिंग ने शातिरों से जान का खत्रा बताते हुए सुरक्षा की भी मांग की है उपनों तेहरीर में एक गनर घर की सुरक्षा और एक गनर उनकी सुरक्षा में तराइब करने की मांग की है डी सीपी नगार निपून अगरवाल का कहना है कि घरेलू सहायक या सहायक रखने से बहले उसका पुलिस से सत्यापन अविश्य कराया जाना चाहिए इसके लिए एप यूबी कॉप पर ओनलाइन फॉर्म भरा जा सकता है पुलिस से दफ्टर से भी फॉर्म लिया जा सकता है इसे भरका जमा कराना होता है बीरो रिपोर्ट नहीं दिली